शाम हो चुकी है और मैं आ गई हूँ अपने किचन में dinner की तैयारी करने के लिए। तो आज हम dinner में कुछ लाइट बनाते हैं। वैसे dinner लाइट ही होना चाहिए, ज़्यादा हैवी नहीं होना चाहिए। तो आज हम बनाएँगे पुलाव और कढ़ी। आज मैं पुलाव के साथ वाइट वाली कढ़ी बनाने वाली हूँ। वाइट कढ़ी जो थोड़ी सी मीठी होती है और टेस्ट में बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए सबसे पहले पुलाव की थोड़ी सी तैयारी कर लेते हैं। तो पुलाव बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिए हैं बासमती राइस। तो यहाँ पे मैंने दो कप बासमती राइस लिए हैं और उन्हें अच्छे से दो से तीन बार धो लिया है। राइस को बहुत मसल मसल के नहीं धोना चाहिए, लाइटली एकदम धोएँगे और धोने के बाद उसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा पानी। मैंने यहाँ पे चावल डूबे इतना पानी डाल दिया है, डेढ़ गिलास जितना, और उसे रख दिया है साइड में। जब भी आप चावल बनाओ, उससे पुलाव बनाना हो या फिर ऐसे ही चावल बनाने हो तो उसे इस तरह भीगने के लिए छोड़ दीजिए। चावल थोड़े से भीग जाएँगे तो बहुत ही बढ़िया बनेंगे खिले खिले और फटाफट से भी बन जाएँगे। अब मैंने ले ली है एक पतीली और उसके अंदर ले लिया है दो से तीन गिलास पानी और पानी को मैंने गर्म करने के लिए छोड़ दिया है एकदम लो फ्लेम पे। पानी गर्म हो रहा है तब तक हम सब्जियों को वॉश कर लेते हैं, अच्छे से धो लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने गाजर लिए हैं, पत्ता गोभी ली है और प्याज ली है। आपके पास जितनी भी सब्जियाँ हैं उतनी आप ले सकते हो। मैंने मटर भी निकाल लिए हैं जो मैंने पहले से ही छिलके रखे थे। इसके अंदर आप फूल गोभी, पनीर कुछ भी डाल सकते हो। पुलाव ऐसी चीज़ है कि इसके अंदर आप कितनी भी वेजिटेबल डालो कम है। सर्दियों में मेरे घर में तो पुलाव बार बार बनता है क्योंकि इसी बहाने बच्चे थोड़ी सी सब्जियाँ भी खा लेते हैं और मेन्यू भी इतना सोचना नहीं पड़ता है। आपके पास जो भी अवेलेबल है, जो भी सब्जियाँ हैं, उससे काम चल जाता है। यहाँ पे मैंने दो प्याज ली है, दो गाजर ली है और एक आधी पत्ता गोभी ली है। आधी भी नहीं है, थोड़ी सी कम है। गाजर को छील लिया है और इस तरह बड़े बड़े टुकड़ों में हम काट लेंगे। छोटा बड़ा आपको जैसा पसंद है आपको काट लेना है। मैं कोई भी रेसिपी बनाती हूँ तो प्याज को एकदम लास्ट में काटती हूँ क्योंकि प्याज मुझे बहुत ही रुलाती है। मुझे क्या सबको बहुत रुलाती होगी। तो चलिए यहाँ पे मैं रो धो के आ गई हूँ। मुँह मुँह मैंने धो लिया है, मेरी आँखें धो ली हैं अच्छे से। और यहाँ पे सब कुछ कटिंग हो गया है और पानी भी हमारा अच्छे से उबल गया है। तो चावल उसके अंदर मैंने डाल दिए हैं और ये देखिए पाँच से सात मिनट में हमारे चावल पक्के रेडी हो चुके हैं। यहाँ पे हमें चावलों को एकदम नहीं पकाना है, थोड़ा सा कच्चा रखेंगे ताकि जब हम मिक्स करें सब्जियों के साथ तो टूट ना जाए। और कच्चे चावल पुलाव में अच्छे लगते हैं, एकदम कच्चे नहीं, थोड़े से कच्चे रखेंगे। तो चलिए सब कुछ रेडी है। तो एक मैंने ले लिया है पैन, उसके अंदर डाल दिया है दो चम्मच तेल। तेल गर्म हो जाए फिर डाल देंगे एक चम्मच भर के जीरा। जीरा फूट जाए फिर डाल देंगे एक मुट्ठी भर के मटर के दाने। मटर के दाने फूटते हैं तो ढक्कन लगा दे ताकि उड़ के अपने ऊपर ना आए। अब उसके अंदर डाल दिए हैं मैंने थोड़े से काजू, आधे कप जितने, और काजू को मैंने थोड़े से बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है और उसे गोल्डन ब्राउन होने तक पका लिया है।
फिर डाल देंगे प्याज। प्याज को भी थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने देंगे और उसके बाद डाल देंगे सारी सब्जियाँ जो हमने कट की थी और ऊपर से कर देंगे बेसिक मसाले, नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया ज़ीरा पाउडर। तो सारी चीज़ें मैंने डाल दी हैं और अच्छे से मिक्स कर लिया है। यहाँ पे हमें कोई और मसाले ऐड नहीं करना है क्योंकि पुलाव हम एकदम सिंपल बनाएँगे, ज़्यादा मसाले वाला नहीं बनाएँगे, एकदम लाइट बनाएँगे क्योंकि कढ़ी हमारी बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। तो पुलाव लाइट रहेगा, मतलब कि कम मसाले वाला रहेगा। तो चलिए यहाँ पे कढ़ी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी भर के दही लिया है, ये मार्केट का दही है, थोड़ा सा खट्टा दही यहाँ पे मैंने लिया है क्योंकि कढ़ी में थोड़ा सा खट्टा दही चाहिए, तभी हमारी कढ़ी खट्टी मीठी अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे एक कप दही और तीन कप पानी, इस तरह का हम यहाँ पे रेशियो रखेंगे। और इसके अंदर डाल दिया है मैंने तीन चम्मच भर के बेसन। अब मैंने ले लिए हैं अदरक, मिर्च और लहसुन। लहसुन यहाँ पे हम तीन से चार कली लेंगे। मिर्च आप अपने हिसाब से ले सकते हो, आपको जितनी तीखी कढ़ी पसंद है उतनी। और एक एक छोटा टुकड़ा काजू सॉरी अदरक का, और उन्हें हमें कूट लेना है थोड़ा सा नमक डाल के, ताकि अच्छे से एकदम कूट जाए, मतलब कि एकदम फाइन कूट जाए। और अब इसके अंदर चला लेंगे ब्लेंडर। ब्लेंडर से सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाता है। जो बेसन हमने डाला है उसके लम्ब्स नहीं रहते। अगर आपको ब्लेंडर नहीं चलाना है तो आप विस्कर से भी इसे विस्क कर सकते हो। तो चलिए अब कढ़ी को मैंने चढ़ा दिया है गैस के ऊपर और गैस की फ्लेम अभी मैंने लो रखी है क्योंकि यहाँ पे हमारी सब्जियाँ पक गई है, तो इसके अंदर डाल देंगे चावल। तो ये देखिए सारी सब्जियाँ अच्छे से पक गई है, सॉफ्ट हो गई है। तो अब इसके अंदर डाल देंगे चावल और इस तरह हमारा पुलाव फटाफट से क्विकली रेडी हो जाएगा। सब्जियों पकने में टाइम नहीं लगा है क्योंकि इसके अंदर हमने ऐसी सब्जियाँ ली थी जो फटाफट से पक जाए। और इसके अंदर मैंने थोड़ा सा नमक डाला है क्योंकि चावल में मैंने नमक नहीं डाला था, तो नमक डाल देंगे चावल के भाग का और इसे मिक्स कर लेंगे। तो पुलाव हमारा रेडी है। और अब कढ़ी की तैयारी करते हैं। तो कढ़ी के अंदर छोंक लगाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिए हैं दो से तीन लौंग, एक से दो सूखी मिर्च, लाल सूखी मिर्च और एक तेज पत्ता लिया है मैंने और एक ले लेंगे दालचीनी। तो इतने मसाले हम डालेंगे तो हमारी कढ़ी बहुत ही परफेक्ट बनेगी, बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो चलिए सारे मसाले मैंने पहले से निकाल के रेडी कर लिए हैं। और यहाँ पे हम करी पत्ता भी लेंगे। तो यहाँ पे मैंने छः से सात करी पत्ते लिए हैं क्योंकि करी पत्ते के बिना कढ़ी अधूरी है। तो चलिए अब कढ़ी में भी उबाल आने की तैयारी है। तो कढ़ी के अंदर डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और तीन चम्मच चीनी। और आपके पास पतासे हैं तो आप वो भी डाल सकते हो। पतासे से कढ़ी बहुत ही बढ़िया बनती है, मेरे पास नहीं है वरना मैं पतासे ही डालती। तो चलिए अब कढ़ी में छोंक लगाने की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच घी ले लिया है, एक चम्मच ज़ीरा, आधी चम्मच अजवाइन और ये जो सारे मसाले हमने निकाल के रखे थे वो सारे मसाले इसके अंदर ऐड कर लेंगे। और अब इसके अंदर डाल देंगे हींग। तो एक चम्मच मैंने हींग ली है और करी पत्ता डाल दिया है। इसके अंदर हमने लौंग डाले थे तो लौंग फूट जाए तो समझ लेना है हमारा छोंक एकदम रेडी है। तो उसको डाल देंगे कढ़ी के अंदर और ये देखिए हमारी कढ़ी एकदम रेडी है। कढ़ी में छोंक डालने से उसके अंदर एक अलग ही फ्लेवर आ जाता है और उसका कलर और टेक्सचर सब कुछ बदल जाता है और उसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आता है।
तो ये देखिए, कढ़ी भी हमारी फटाफट से बन के रेडी है और इसके अंदर लास्ट में मैंने डाल दी है एक चम्मच भर के कसूरी मेथी, उसको मैंने मसल के इसके अंदर डाल दिया है। और ये देखिए हमारी गुजराती कढ़ी, इसके मीठी कढ़ी एकदम रेडी है। पुलाव के साथ ये कढ़ी बहुत ही बढ़िया लगती है, आप इसे खिचड़ी के भी साथ खा सकते हो। प्लेन खिचड़ी के साथ भी ये कढ़ी बहुत ही बढ़िया लगती है। पुलाव में मैंने डाल दिया है थोड़ा सा धनिया पत्ती और ये देखिए हमारी प्लेट एकदम रेडी है। तो हम सर्व कर लेते हैं इसे। तो रात में इस तरह का आप dinner बनाएंगे तो एकदम लाइट भी रहेगा और खाने में टेस्टी भी लगेगा। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।